हेलो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज का मेरा जो एक टॉपिक ऑफ डिस्कशन है या जो मैं टॉपिक लेके आई हूँ वो बहुत ही बहुत ही इंटरेस्टिंग है, because आज मैं एक ऐसे Powerful Mantra के बारे में डिस्कशन करने वाली हूँ जो कि ना तो आपके मेमोरी को एनहांस करेगा बट आपके स्किल्स को भी इम्प्रोवाइज करेगा, आपके थिंकिंग पैटर्न को चेंज करेगा, हेल्प करेगा कि आप उस सही दिशा में जाएं और जो भी आपने नॉलेज गेन करी है या जो भी आपके पास नॉलेज है उसको आप विजडम से, उसको आप एक ऐसे तरीके से आप उस ज्ञान को यूज कर पाएं जो एक सही दिशा में जाता हो। क्योंकि बहुत बार हमने देखा है बहुत लोगों के पास ज्ञान तो बहुत है मगर वो उसको यूज नहीं कर पाते या उसको एक सही डायरेक्शन में ले नहीं जा पाते। तो बहुत बार लोग इसी के लिए परेशान होते हैं कि मैं मतलब, अ, दिमाग से तो बहुत तेज है मगर वो सही डायरेक्शन में नहीं ले जा पा रहे। ऐसा बच्चों के साथ भी होता है, ऐसा जो competitive exams की तैयारी कर रहे हैं या बड़े लोग हैं उनके साथ भी होता है। इवन जो ऑफिसेज में काम कर रहे हैं, Researchers हैं या इवन जो क्रिएटिव फील्ड में हैं उनके साथ भी ऐसा बहुत होता है। तो आज का जो मेरा, म, जो मेरा टॉपिक है या जो मैं एक मंत्र डिस्कस करने वाली हूँ वो एक बहुत ही बहुत ही Powerful Mantra है जिसके नाम मात्र से, जिसके साउंड मात्र से ही बहुत ही अमेजिंग फ्रीक्वेंसीज बनती हैं और जिससे बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स भी मिलते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं एम के बारे में। एम, एम एक बहुत ही स्पेशल पावरफुल बीजा मंत्र है मां सरस्वती का। अब मां सरस्वती आपको पता है कि गॉडेस ऑफ नॉलेज मानी जाती हैं, देवी हैं नॉलेज के लिए। वो सिर्फ आपको यही नहीं हेल्प करती हैं कि एक सिर्फ पढ़ाई के वक्त या पढ़ाई की चीजों में हेल्प करेंगी, पर वो हर चीज जो रिलेटेड है नॉलेज से या आपके स्किल से या फिर आपके टैलेंट से या फिर आपके जो नॉलेज आपके पास है उसको विजडम से हम कैसे यूज करें, उन सबसे रिलेटेड हैं। और पढ़ाई के लिए तो हम माँ सरस्वती को हमेशा ही याद करके अगर हम पढ़ाई करते हैं तो हम जरूर सक्सेसफुल होते हैं, यही मानते हैं सब लोग। तो गॉडेस सरस्वती एक बहुत ही पावरफुल, एक बहुत ही, अ, एक पावरफुल शक्ति है जो हेल्प करती है इन चीजों के लिए। तो आज पहले तो मैं आपको ये बताती हूँ कि बीजा मंत्र एक्चुअली होता क्या है, क्योंकि मंत्र तो सबने सुने हैं बट बीजा मंत्र क्या होता है। बीजा मंत्र, बीज, बीज मतलब क्या? सीड, एक छोटा सा बीज। बीज जब हम अपने सॉइल में डाल देते हैं, मिट्टी में उस बीज को डालते हैं और जब हम उसको पानी डालते हैं, उसको सन की एनर्जी मिलती है, सन की लाइट मिलती है और उसको सही एनवायरनमेंट देते हैं, तो कैसे वो एक छोटा सा बीज, सूखा भी बहुत सूखा ही होता है, वो कैसे एक छोटा सा बीज वो पनप जाता है और बड़ा होके वो प्लांट बनता है और बहुत सारे प्लांट्स ट्री बनते हैं। तो ये बीज मंत्रा का मतलब यही होता है कि ये एक छोटा सा एक छोटा सा अंश है उस मंत्र का। जैसे एक मंत्र हम एग्जाम्पल के लिए लेते हैं, गणपति मंत्र है, ओम श्रीम ह्रीम क्लीम ग्लोम गणपतये वर वरदा सर्वजनमय वशमान्य स्वाहा। तो ये मंत्र, इसमें बहुत सारे बीज मंत्र हैं, जैसे ओम, ओम एक बीजा मंत्र है, श्रीम एक बीजा मंत्र है, ह्रीम एक बीजा मंत्र है, क्लीम एक बीजा मंत्र है, गम एक बीजा मंत्र है जो गणेश जी का बीजा मंत्र है। तो ऐसे बहुत सारे छोटे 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 जो छोटे साउंड फ्रीक्वेंसी के जो वर्ड्स होते हैं, जो छोटे छोटे जो मंत्र के अंदर ही एक जो एक मोस्ट पावरफुल साउंड फ्रीक्वेंसी के छोटे मंत्र होते हैं, शॉर्ट फॉर्म्स होते हैं, उनको हम बीज मंत्र कहते हैं। क्योंकि आप ऐसे समझ लीजिए कि जैसे अगर आपने एक रेडियो रेडियो पे आप जब गाना सुन रहे होते हैं और अगर आपको कोई एक गाना नहीं समझ में आ रहा होता है, ठीक है, आपको नहीं अच्छा लगा और आपको उस गाने को चेंज करना है, तो आप क्या करते हैं, आप उस ट्यूनर को घुमाते हैं और आप उस ट्यून इन पे जाते हैं जिस पे या जो आपको आपको रेडियो फ्रीक्वेंसी पे वो गाना सुनना है, या आप किसी भी पर्टिकुलर एफएम का आप जो चैनल है जिस पे आप जाना चाहते हैं उसको आप ट्यून इन करते हैं, आप डायरेक्टली कनेक्ट हो जाते हैं, है ना। रेडियो में जब भी आपको भी ट्यूनिंग करते हैं तो अगर आपको 94.3 एफएम पे जाना है तो आप उस पे ट्यून इन करके 93.4 एफएम पे चला जाएंगे और उस पे आप वो गाने सुनेंगे क्योंकि आपको वही चैनल पसंद है। तो ये बीज मंत्र भी उसी की तरीके काम करते हैं। आपको एक प्रॉपर चैनल पता होना चाहिए और ये वैसे चैनल हैं जो डायरेक्टली आपको कनेक्ट कर देते हैं उन डिवाइन एनर्जी से। ये वो ऐसा चैनल है जो कनेक्ट करते हैं उन डिवाइन एनर्जी से। जैसे कि आपको जब सरस्वती माँ से कनेक्ट होना है तो उनका बीज मंत्र है aim, A Y E I M या फिर एम, ए I am, हम उसको बोलते हैं एम, एम। तो जब हम उसका जब हम उसको बार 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 हम उस शब्द को, उस बीज मंत्र को जब हम रिपीट करते हैं तो हमारे अंदर ऐसे साउंड फ्रीक्वेंसीज बनते हैं जिससे हमारा जो एनहांसमेंट लेवल है, जो नॉलेज का एनहांसमेंट लेवल है, वो बढ़ता है। ये ना कि सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए, competitive exams की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए या Interviews की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ही मतलब यूजफुल है, ये उन लोगों के लिए भी बहुत बहुत यूजफुल होता है और बहुत लोगों ने इसका फर्क खुद ऑब्जर्व किया है। जैसे जो म्यूजिशियंस होते हैं, जो आर्टिस्ट होते हैं, जो क्रिएटिव लाइन में हैं, फैशन डिजाइनर्स हो गए, और जो Researchers होते हैं जिनका काम ही रिसर्च करना है, वो सारे लोग भी इस मंत्र को, इस बीज मंत्र को चैंट करते हैं और उनको यूज करते हैं अपनी अपने बेनिफिट के लिए।
तो कैसे हम इस एम शब्द को या एम Beej Mantra को कैसे हम यूज कर सकते हैं? देखिए, इसके दो तरीके हैं। मैं आपको इसका पहला तरीका जो बता रही हूँ वो है एक जो नॉर्मल प्रॉपर तरीका होता है वो आप सुबह अपना नहा धो लीजिए और एक सेट पैटर्न बना लीजिए कि मैं शाम को या सुबह में अपना ये इस मंत्र का इस टाइम पे कोशिश करिए कि एक आप प्रॉपर टाइम सेट कर लें कि मैं इस टाइम पे ये चैंटिंग करूंगा मंत्र की। तो आपको क्या करना है, एक माला ले लीजिए या काउंटर ले लीजिए और 108 बार 108 टाइम्स आपको ये मंत्र को चैंट करना है। सरस्वती माँ को इमेजिन करते हुए, या अगर आपकी उनके प-, उनकी फोटो है तो बहुत ही अच्छा है, उनको देख के आप अपने इंटेंशंस दीजिए कि आपको जिस भी चीज़ में इम्प्रोवाइज करना है, जो भी चीज़ आप चाहते हैं उनसे, तो उनसे आप डायरेक्टली कनेक्ट हो पाएंगे और उनको अपनी बात बता पाएंगे। तो आपको इस मंत्र का चैंटिंग करना है। क्यों मैं बोल रही हूँ कि आपको उसी टाइम पे, मतलब एक टाइम फिक्स कर लीजिए जिसपे आप रोज, हर रोज उस टाइम पे ही पर्टिकुलरली वो चैंटिंग करेंगे। क्योंकि देखिए, भगवान को भी पता होता है कि आप किस टाइम पे आने वाले हैं। जैसे सपोजिंगली आप हर दिन 11 बजे या 10 बजे आप पूजा करते हैं, तो भगवान को भी पता है कि ये 10 बजे ये बंदा आएगा। अब आप जिस दिन नहीं आएंगे ना, तो उस दिन वो सोचेंगे कि ये बंदा क्यों नहीं आया, ठीक है। तो इसीलिए बेटर है कि एक टाइम फिक्स कर लीजिए। अगर आपका टाइम बहुत ही इधर उधर है, जैसे कभी 5 बजे, कभी 6 बजे, कभी 7 बजे, तो भगवान भी कंफ्यूज ही रहेंगे कि आप मतलब पता नहीं किस टाइम पे आएंगे और आप, आप कब गए और आए उनको पता भी ना चले शायद से। तो एक टाइम सेट कर लीजिए। पूजा के लिए भी एक टाइम कोशिश करा करिए कि सेट कर लें, या किसी भी चीज़ को आप कर रहे हैं तो उसको एक टाइम सेट कर लीजिए। ये हमारे वेदास में भी लिखा हुआ, इन पे रिसर्चेज हुए हैं कि अगर हम कोई भी चीज़ एक प्रॉपर टाइम पे, फिक्स्ड टाइम पे, again and again repeated times उसको हम करते हैं, तो वो बहुत ही टेन एक्स फ्रूटफुल होती हैं। ओके, तो आपको क्या करना है, एक माला लेनी है, कोई भी माला ले लीजिए। तो आपको उसमें aim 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 ऐसे आपको तेज साउंड में, जिससे आपकी फ्रीक्वेंसीज बढ़े और वो साउंड निकले एम का, वो आपको बोलना है। जब आप उसको 108 टाइम्स बोलेंगे, बोलने के बाद आप सरस्वती माँ का धन्यवाद करिए। जो भी आपकी विश है, जो भी आप चाहते हैं, अगर आप पढ़ाई में कंसंट्रेट करना चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि आपको वो जो आपके पास नॉलेज है आप उसको अच्छे से यूज कर पाएं, या किसी भी चीज़ में जो भी आपका विश है उसको आप अपनी बात माँ के पास रखिए और ज़रूर से आपकी विश पूरी होगी। मगर इसको कोशिश करिएगा कि आप पूरे ट्रस्ट के साथ करें और रेगुलरली करें। ये नहीं कि आपने 2 दिन किया, बस आपने सोचा अरे सरस्वती माँ तो बस मेरी बात सुन ले और बस हो जाना चाहिए, ऐसा नहीं होता है। आपको भगवान भी देखते हैं कि आप में कितना एक पैशन है, कितना आप उस चीज को मतलब एक रिलीजियसली फॉलो करते हैं या किस, किस चीज को आप किस इंटेंट से कर रहे हैं, ठीक है। तो इंटेंशन बहुत जरूरी है इसमें।
अब इस एम शब्द को, जो दूसरा मेथड है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, वो एम शब्द को आप दूसरे तरीके से भी यूज कर सकते हैं। ये हम वैदिक स्विच वर्ड्स में यूज करते हैं, ठीक है। स्विच वर्ड्स के बारे में मैं पहले भी डिस्कस कर सक कर चुकी हूँ और मैंने आपको समझाया भी है। तो अब हमको क्या करना है, इसका एक तरीका होता है जैसे आप जिससे आपके लिए ये एम बीज मंत्र काम करे, ठीक है। तो आपको एक बिल्कुल साफ सुथरा प्लेन पेपर लेना है, उसमें आपको क्या करना है, एम को एक बार लिखना है और तीन बार बोलना है। जैसे आपने लिखा एम वन आप करिए और एक पेपर में एम लिखिए, एम एम लिखिए और फिर उसके बाद आप बोलेंगे एम एम एम। फिर आप दूसरी बार लिखेंगे, फिर आप एम लिखा आपने और आपको तीन बार बोलना है एम एम एम। ऐसे ही आपको हंड्रेड एंड एट टाइम्स उस शब्द को, उस बीज मंत्र को लिखना है। मतलब आपने एक माला लिखी, एक माला लिखी मतलब आपने हंड्रेड एंड एट टाइम्स लिखा और तीन माला आपने बोली, जो हंड्रेड एंड एट टाइम्स की तीन माला थी आपने उतने टाइम बोली, ठीक है। अब ये पेपर में आपने पूरा लिख लिया। अब ये आप सरस्वती माता के चरणों पे अर्पित कर दीजिए और इसको अपने मंदिर में या ऑल्टर में इसको आप इसको संभाल के रख दीजिए विद एन इंटेंशन कि ये मेरा काम पूरा हो जाए और ये मैंने इस एम शब्द को, एम बीजा मंत्र को आपके लिए सिद्ध किया है। आपको उस समय बहुत ही मन से, बिल्कुल फोकस से, जब आप इसको लिख रहे हैं बिल्कुल ध्यान लगा के, अच्छे से, बिल्कुल स्वच्छ मन से और स्वच्छ होके आपको इसको ये काम करना है। अब एक बार आपने इसको लिख लिया, जब भी आप पढ़ने बैठते हैं, जब भी कभी भी आप जब भी पढ़ने बैठ रहे हैं तो आपको सरस्वती माँ को याद करते हुए इसको एम शब्द को अब आपको 11 टाइम्स इसको रिपीट करना है। जैसे M M M M M M, ऐसे आप 11 टाइम्स बोलेंगे और फिर बस प्रे करिए कि मैं अच्छे से पढ़ाई कर सक, पढ़ाई कर पाऊँ, या अगर आप कोई भी किसी भी काम के लिए आ रहे हैं आप उस इंटेंशन से आप उसको करिए सरस्वती माँ को याद करते हुए। आप जरूर से जरूर से सक्सेसफुल होंगे और आप पे सरस्वती माँ अपनी जरूर कृपा बरसाएगी। तो ये था एक सेकेंड वे जिससे आप एम को अपने एक स्विच वर्ड की तरह यूज करके अपने माइंड को, सबकॉन्शियस माइंड को चेंज करके अपने लिए ही उसको वर्क करना सिखा सकते हैं, जिससे कि वो आपके लिए खुद वर्क करने लगे। तो हमने इसमें सरस्वती माँ को प्रसन्न भी किया है और अपने लिए उसको अंदर उसको पूरा एम शब्द के मीनिंग को, उसके साउंड को, वाइब्रेशंस को फील करते हुए आप उसको बोलेंगे और ये आपके लिए जरूर वर्क करेगा। ये आपको विजडम, नॉलेज, एजुकेशन सब में बहुत हेल्प करेगा। तो आशा है आपको ये वीडियो मेरा समझ में आया होगा और आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you so much. Love and light to all.